दोस्तों, बॉलिवुड इंडस्ट्री में हमें कई ऐसी फिल्में देखने को मिली हैं, जिनके प्रोमोशन के लिए आक्टर से लेकर फिल्म मेकर्ज अपनी जी जान लगा देते हैं, लेकिन इन ही में से कुछ फिल्में ऐसी भी होती हैं, जो बनती तो हैं, लेकिन फिल्में क अगर आप भी इस फिल्म के बारे में जानना चाहते हैं, तो हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहें, लेकिन इससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। यूं तो हमें बॉलिवुड इंडस्ट्री में कई ब्लॉक बस्टर फिल्में देखने को मिलती हैं, जहां कुछ फिल्मों में सूपर स्टार्स को सूपर हीरो के किरदार में देखा जाता है, तो वहीं कुछ सितारों को धाकर विलेन के किरदार में देखा जाता है, चाहे फिर बात हो फिल्म रूद राक्ष की या फिर अगनिपत की, फिल्मी मेदान में ऐसी और भी कई फिल्में हैं जिसमें पॉजिटिव और नेगिटिव दोनों ही किरदार में बॉलिवर्ड इंडस्ट्री के सूपरस्टार्स एक साथ अभिने करते हुए दिखाई देते हैं लेकिन कुछ फिल्में ऐसी भी हैं जिन्हें करने के लिए Bollywood स्टार्स साफ इनकार कर देते हैं और इन्ही में से एक फिल्म कसाई थी यह फिल्म एक ऐसी फिल्म थी जिसमें Bollywood इन्डस्ट्री के भाई जान, यानिकी सलमान खान पॉजटिव कैरेक्टर में नज़राने वाल मिला था, लेकिन जब भी दो सूपस्टार आमने सामने नजर आते हैं तो उन्हें देहना बेहत दिलचस्प होता है, ऐसा ही कुछ हुआ था फिल्म कसाई को लेकर भी, लेकिन फिल्म की शूटिंग के दौरान कुछ ऐसी बाते हुई जिसके वज़े से फिल्म की शूटिंग ही रुक गई अब आप ये तो जरूर सोच रहे होंगे कि जब फिल्म का टीजर लॉंच हो चुका था तो आखिरकार ऐसी कौन सी वजह थी जिसकी वजह से फिल्म की शूटिंग बन करनी पड़ी तो चलिए आपको बताते हैं कि इसके पीछे सच्चाई क्या थी द उसी दौरान फिल्म का साई में एक फाइट सीन रखा गया था जिसमें सल्मान खान को सनी देवल को बुरी तरह से पीटना था लेकिन क्यूंकि सनी देवल उस दौर में एक जबरदस अभिनेता कहलाए जाते थे तो इसी के चलते उन्हें ना तो ओन स्क्रीन और ना ही ओफ स स्क्रीन किसी से पिटना मन्जूर था और जैसे ही सनी को ये पता चला कि इस फिल्म में उन्हें सल्मान खान से बुरी तरह से पिटना है तो उन्होंने तुरंथ ही इस फिल्म में काम करने से इनकार कर दिया जिसके चलते सल्मान खान और सनी देवल दोनों ही सूपर स्टार् यहां तक की बात इतनी बढ़ गई थी कि दोनों ही सूपरस्टार्ज एक दूसरे की शकल भी देखना पसंद नहीं करते थे एक यही वज़ह थी जिसकी वज़ह से इस फिल्म की शूटिंग को अधूरे मोड पर ही रोग दिया गया जिसके बाद से दर्शकों को आज भी इस फिल्म का बेसबरी से इंतजार है अब ये कहना तो मुश्किल है कि ये फिल्म कभी रिलीज हो पाएगी या नहीं लेकिन ये तो तय है कि जब ये फिल्म रिलीज होगी तब ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर कहर बरसाती हुई नजर आएगी तो दोस्तों क्या सनी देओल का इतनी छोटी सी बात पर रूट जाना लाजमी था आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स में लेकर जरूर बताएं साथ ही बॉलिवोर इंडास्ट्री से जुड़ी ऐसी ही मसालेदार खबरें जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें